Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम एक नए टॉपिक का अनुच्छेद स्टार्ट करते हैं जो किसी भी exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। अभी वर्तमान समय में exam ग्रुप डी का चल रहा है, जो किसी भी शिफ्ट में हर हाल में एक क्वेश्चन राइज कर रहा है। और हम आने वाले exam की बात करेंगे तो daroga में भी जो अनुच्छेद होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो हम आज फर्स्ट नंबर से बात करेंगे। तो फर्स्ट अनुच्छेद में क्या कर रहा है? फर्स्ट अनुच्छेद में कर रहा है कि यानी कि राज्यों का संघ, यानी कि कह सकते हैं संघ और नाम और राज्य क्षेत्र अनुच्छेद एक। कहेगा राज्यों का संघ किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद एक। और नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना अनुच्छेद दो में। हर स्टूडेंट दो और तीन अनुच्छेद में यानी कि उनको डाउटफुल हो जाता है। तो आज के बाद से डाउटफुल नहीं होगा। देखिए दो अनुच्छेद में जो वर्णन किया गया है यानी कि नए राज्यों का प्रवेश, इसका मतलब होता है कि कोई भी देश यानी कि दूसरा देश पर अटैक करेगा और जो भी जमीन वहाँ पे हड़पेगा और उस राज यानी कि उस जमीन पर जो राज्य की स्थापना करेगा, उस यानी कि राज्य की स्थापना करेगा, वो दो अनुच्छेद में आ जाएगा। और आप अनुच्छेद तीन की बात करेंगे तो अपना ही राज्य से दूसरा राज्य यानी कि सीमा में परिवर्तन हुआ, जिसमें बिहार से ही झारखंड अलग निर्माण हुआ, तो यानी कि अपना ही राज्य से ही बंटवारा होगा तो अनुच्छेद तीन में। लेकिन नए राज्य जो भारत में जो वो एरिया नहीं है, किसी दूसरे देश के का एरिया है लेकिन भारत के द्वारा अधिग्रहण किया गया है, उसमें राज्य की स्थापना होगा तो अनुच्छेद दो में। जिस प्रकार से सिक्किम की बात करेंगे तो सिक्किम दो अनुच्छेद के अंतर्गत कर सकते हैं कि भारत में अधिग्रहण किया गया था। और अनुच्छेद तीन की बात करेंगे तो जो भारत में जो पहले से राज है उसमें सीमा का यानी कि परिवर्तन हुआ है तो तीन में आएगा, जिसमें बिहार से झारखंड बना, तेलंग यानी कि आंध्र प्रदेश से तेलंगाना बना, तो ये, ये आ जाएगा, ये दोनों तीन अनुच्छेद में आ जाएगा। अब नेक्स्ट अनुच्छेद की बात करेंगे तो नेक्स्ट अनुच्छेद में क्या कर रहा है? नेक्स्ट अनुच्छेद में कर रहा है कि पाँच में कि संविधान के परम पर नागरिकता, संविधान के परम पर नागरिकता यानी कि परम में नागरिकता, जो परम में नागरिकता मिलता है अनुच्छेद फाइव में। अब बात करेंगे विदेशी राज्य की नागरिकता लेने पर नागरिकता का ना होना किस में वर्णित है? नौ में। यानी कि विदेशी राज्य की नागरिकता लेने पर नागरिकता का ना होना, यदि कोई व्यक्ति विदेशी नागरिकता प्राप्त कर ली हो तो अब उसका जो भारत की नागरिकता नहीं रहेगा। जिस प्रकार से आप कह सकते हैं सानिया मिर्जा पाकिस्तान के शोएब शोएब मलिक से शादी जरूर की है, लेकिन पाकिस्तान की नागरिकता नहीं ली है। इसलिए नहीं ली है कि पाकिस्तान के यदि नागरिकता ले ली तो भारत का नागरिकता समाप्त हो जाएगा, इसीलिए वो पाकिस्तान की नागरिकता नहीं ली है। तो यानी कि कोई यानी कि विदेशी राज्य की नागरिकता लेने पर नागरिकता का ना होना किसमें वर्णित है? नो में। तो एग्जाम्पल में हम बता दिए कि सानिया मिर्जा यानी कि शादी जरूर की है पाकिस्तान में, लेकिन वहाँ पाकिस्तान की नागरिकता अभी नहीं ली है, यदि लेगी तो स्वयं ही भारत की नागरिकता समाप्त हो जाएगी। अब नेक्स्ट की बात करेंगे, नेक्स्ट में क्या कर रहा है? नेक्स्ट की बात करेंगे तो नेक्स्ट में है कि दस अनुच्छेद में है कि नागरिकता के अधिकारों का यानी कि बना रहना, यानी कि दस में है कि क्वेश्चन पूछेगा कि नागरिकता के अधिकार जो भी है वो बना रहेगा किस अनुच्छेद में, नागरिकता का बना रहना किस अनुच्छेद में है? तो दस अनुच्छेद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे, नेक्स्ट अनुच्छेद की बात करेंगे तो नेक्स्ट में क्या करा, नेक्स्ट में कह रहा है कि अनुच्छेद ग्यारह में किसका वर्णन है? तो हम कहेंगे कि संसद द्वारा नागरिकता के लिए कानून का विनिमय। क्वेश्चन पूछेगा कि संसद के लिए यानी कि संसद द्वारा नागरिकता के लिए कानून का विनिमय जो है किस अनुच्छेद में है? ग्यारह।
और विधि के समक्ष क्षमता कहेगा तो चौदह अनुच्छेद में। और धर्म जाति लिंग पर भेद का प्रतिषेध है पंद्रह अनुच्छेद में, यानी कि धर्म जाति लिंग पर जो भेद का प्रतिषेध है किस अनुच्छेद में? पंद्रह में है। और बात करेंगे यानी कि लोक नियोजन में अवसर की समानता, यानी कि कह सकते हैं सरकारी नौकरी की वर्णन, तो सोलह अनुच्छेद में है। और बात करेंगे अस्पृश्यता का अंत, तो अस्पृश्यता का अंत जो है अनुच्छेद सत्रह में है, अस्पृश्यता का अंत सत्रह में। और बात करेंगे उपाधियों का अंत, उपाधि का अंत अठारह में, पहले बड़े बड़े उपाधि लिया जाता था, अब उसको समाप्त कर दिया किस अनुच्छेद में? अठारह में। और बात करेंगे बात करेंगे उन्नीस में, तो उन्नीस में है बाक की स्वतंत्रता, किसमें है? बाक की स्वतंत्रता किसमें है? अनुच्छेद उन्नीस में है। और बात करेंगे नेक्स्ट अनुच्छेद की, तो नेक्स्ट अनुच्छेद में क्या करा, नेक्स्ट में है कि बीस में है कि अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, यानी कि अनुच्छेद क्वेश्चन पूछेगा कि अपराधों के दोष सिद्ध में सिद्धि के संबंध में जो संरक्षण दिया गया है किसमें है, तो अनुच्छेद बीस में है। और इसी में है कि एक दोषी व्यक्तियों को एक ही सजा मिलना चाहिए, एक दोषी व्यक्ति को एक ही सजा मिलना चाहिए, किस अनुच्छेद में है, तो बीस अनुच्छेद में है। और बात करेंगे प्राण और देही स्वतंत्रता की रक्षा, तो किस अनुच्छेद में है? इक्कीस में। प्राण देही स्वतंत्रता की रक्षा किस अनुच्छेद में है? इक्कीस में है। और इसी में है कि अपने मनपसंद से आप विवाह कर सकते हैं, किसमें वर्णित है? इक्कीस ही अनुच्छेद में वर्णित है। और बात करेंगे कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा का जो अधिकार दिया गया है, छः से चौदह वर्ष के बच्चों का जो शिक्षा का अधिकार दिया गया है इक्कीस के क में दिया गया है, किसमें दिया गया है? इक्कीस के क में दिया गया है। और बात करते हैं कुछ और अनुच्छेद की, तो बाईस के कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से संरक्षण, कुछ दशाओं में जो गिरफ्तारी किया जाता है उसमें संरक्षण दिया जाता है, किस अनुच्छेद में? बाईस में। क्वेश्चन पूछेगा गिरफ्तारी का जो संरक्षण है किस अनुच्छेद में? गिरफ्तारी तो बाईस में है। और मानव के दुर् यानी कि यानी कि दुर्व्यापार और बल यानी कि आश्रम का जो दिया गया है किसमें है? तेईस में। मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम जो है ना वर्णित, तेईस में ही वर्णन किया गया है, यानी कि मानव का दुर्व्यापार नहीं होना चाहिए और बलात्श्रम जो है छेद नहीं होना चाहिए, किसमें है? तो तेईस में है। और बात करेंगे चौबीस में, तो कारखानों में बालक का नियोजन पर प्रतिषेध है, यानी कि आप किसी भी बालक को आप कारखाना में नहीं लगा सकते हैं, किसमें वर्णित है? चौबीस में वर्णित है। और पच्चीस की बात करेंगे तो पच्चीस में जो वर्णित है यानी कि धर्म के आचरण और प्रसार यानी कि प्रचार की स्वतंत्रता है, किसमें है? धर्म की आचरण और प्रचार की स्वतंत्रता है, पच्चीस में वर्णित है। जिस जिस प्रकार से सिख लोग कृपाण धारण करते हैं ना, क्वेश्चन पूछता है कि कृपाण धारण करते हैं किस अनुच्छेद के तहत, तो कहेंगे कि पच्चीस अनुच्छेद के तहत कृपाण धारण करना पच्चीस अनुच्छेद के। और जो यानी कि पच्चीस से अट्ठाईस से धार्मिक स्वतंत्रता की रक्षा, स्वतंत्र के बारे में कहा गया, धार्मिक स्वतंत्रता की बात कहा गया है। जिसमें छब्बीस की बात करेंगे तो इसमें कहा गया है कि धार्मिक कार्यों के प्रबंधक की स्वतंत्रता। और बात करेंगे अब उनतीस की, हम इसमें जो भी इंपॉर्टेंट है वही करवा रहे हैं। तो बात करते हैं उनतीस की, तो अल्पसंख्यक वर्गों के हित का संरक्षण, अल्पसंख्यक वर्ग के हित का क्या है? संरक्षण है। जो भी वर्ग अल्पसंख्यक में आता है, अल्पसंख्यक का मतलब उसकी संख्या बहुत कम हो, वो वो अल्पसंख्यक में आ जाएगा। पहले तो यानी कि मुस्लिम की संख्या बहुत कम था तो अल्पसंख्यक में, लेकिन अभी वर्तमान समय में इनकी जन, इनकी जो जनसंख्या बहुत तीव्र गति से बढ़ रहा है, ठीक है ना। और यानी कि जैन भी अल्पसंख्यक में कर सकते हैं, इनकी संख्या बहुत कम है, यानी कि अल्पसंख्यक उन वर्ग को कहेंगे जिसकी संख्या बहुत कम हो। अनुच्छेद तीस की बात करेंगे तो तीस में क्या करा है? करा है शिक्षा संस्थाओं की स्थापना, स्थापना और यानी कि प्रशासन करने का यानी कि अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार है। अनुच्छेद बत्तीस की बात करेंगे तो बत्तीस में कह रहा है क्या कि अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए उपचार, यानी कि कह सकते हैं बत्तीस में है संवैधानिक उपचार के लिए पांच रेट जो वर्णित किया गया है, अनुच्छेद बत्तीस में है। और बात करेंगे चालीस में तो ग्राम पंचायतों का संगठन क्वेश्चन पूछेगा, ग्राम पंचायतों का संगठन अनुच्छेद चालीस में। और बात करेंगे और सैंतालीस इसमें नहीं दिया हुआ है, लेकिन सैंतालीस में है, यानी कि आप सैंतालीस को कह सकते हैं जिस प्रकार से बिहार में शराबबंदी है वो किस अनुच्छेद के तहत यानी कि लागू किया गया है, तो अनुच्छेद सैंतालीस के तहत ही लागू किया गया है। अड़तालीस की बात करेंगे तो कृषि और पशुपालन का संगठन, कृषि और पशुपालन का संगठन। और अड़तालीस की बात करेंगे तो पर्यावरण, वन तथा वन्य जीवों की रक्षा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात यानी कि नेक्स्ट अनुच्छेद की बात करेंगे तो नेक्स्ट अनुच्छेद में कह रहा है कि राष्ट्रीय स्मारक के यानी कि राष्ट्रीय स्मारक स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण किस अनुच्छेद में है, तो उनचास में, यानी कि राष्ट्रीय स्मारक है ना उसको आप संरक्षण कीजिएगा, किस अनुच्छेद में वर्णित है, तो उनचास में वर्णित है। और नेक्स्ट अनुच्छेद की बात करेंगे तो नेक्स्ट में क्या कर रहा है, नेक्स्ट में क्या कर रहा है, नेक्स्ट में है कि पचास में मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है, कार्यपालिका से न्यायपालिका का जो पृथक्करण किया गया अनुच्छेद पचास में किया गया। लेकिन क्वेश्चन नेक्स्ट यानी कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात करेगा तो अनुच्छेद इक्यावन, और कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण कहेगा तो पचास में, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात करेगा तो अनुच्छेद इक्यावन में। मूल कर्तव्य की बात करें तो इक्यावन में, मूल कर्तव्य इक्यावन में। और भारत के राष्ट्रपति की बात करेंगे तो भारत के राष्ट्रपति किसमें है, तो बावन में वर्णित है। और बात करेंगे भारत के राष्ट्रपति तो बावन में, और संघ की कार्यपालिका की शक्ति तो अनुच्छेद तिरपन में, और राष्ट्रपति का निर्वाचन चौवन में, और राष्ट्रपति के निर्वाचन के जो रीति होता है वो पचपन में है, और राष्ट्रपति का जो पद अवधि होता है पाँच साल का वो किसमें वर्णित है, तो अनुच्छेद छप्पन में वर्णित है। क्वेश्चन पूछेगा राष्ट्रपति पाँच साल तक अपने पद पर रहेंगे, किस अनुच्छेद में, छप्पन में। राष्ट्रपति का निर्वाचन की रीति चौवन में, लेकिन राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा, सॉरी रीति कहेगा ना तो पचपन में, लेकिन निर्वाचन कहेगा कि राष्ट्रपति का निर्वाचन चौवन में, और पचपन में राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति, और छप्पन में है राष्ट्रपति के पदावधि। और बात करते हैं संतावन की, तो संतावन में है कि पुनर्निर्वाचन के लिए यानी कि पात्रता, यानी कि राष्ट्र कोई राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचन होगा किस अनुच्छेद में, ये संतावन में है, किसमें, संतावन में है। और बात करेंगे अंठावन में तो राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताएं, यानी कि राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए क्या है, अर्हताएं हैं कि राष्ट्रपति को निर्वाचन होने के लिए क्या क्या चीज़ अर्हताएं होना चाहिए, जिस प्रकार से कम से कम पैंतीस वर्ष उम्र होना चाहिए, इस तरह का वर्णित है ना, भारत के नागरिक होना चाहिए, ये सब अर्हताएं में आ जाएगा। तो किसमें है, अंठावन में है, किसमें है, अंठावन में है। और बात करेंगे बात करेंगे राष्ट्रपति के पद के लिए शर्त तो उनसठ में है, और राष्ट्रपति के शपथ तो साठ में है। और बात करेंगे राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया तो इकसठ में है, और राष्ट्रपति के पद पर यानी कि राष्ट्रपति पद पर व्यक्ति को भरने के लिए निर्वाचन के समय जो रीतियां होता है ये अनुच्छेद बासठ के तहत होता है। तो राष्ट्रपति से संबंधित टोटल अनुच्छेद दिया हुआ था, जिस प्रकार कहे मतलब बोल सकते हैं कि राष्ट्रपति में दिया हुआ था कि राष्ट्रपति का पद यानी कि राष्ट्रपति भारत का राष्ट्रपति होगा बावन में, राष्ट्रपति का चुनाव होगा चौवन में, फिर राष्ट्रपति के जो चुनाव की प्रक्रियाएँ होगा वो पचपन में, और राष्ट्रपति पाँच साल के अपने पद पर रहेंगे छप्पन में, और संतावन में था कि पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता, अंठावन में है कि राष्ट्रपति के लिए क्या क्या अर्हताएँ होना चाहिए, अर्हताएँ माने क्या क्या चीज़ जरूरी होना चाहिए। तो और राष्ट्रपति का पद उनसठ में है, यानी कि राष्ट्रपति पद के लिए शर्तें हैं जो उनसठ में है, लेकिन राष्ट्रपति का शपथ कहेगा तो साठ में है। और राष्ट्रपति पर जो महाभियोग चलाने की प्रक्रिया इकसठ में है, और राष्ट्रपति पद पर व्यक्ति को भरने के लिए निर्वाचन और रीतियाँ जो है ये अनुच्छेद बासठ में है। और बात करेंगे तिरसठ में, तिरसठ की बात करेंगे तो भारत का उपराष्ट्रपति होगा किस अनुच्छेद में, तो तिरसठ में, किस अनुच्छेद में, तिरसठ में है। अब बात करेंगे नेक्स्ट चौसठ की बात करेंगे तो चौसठ में वर्णित है कि राष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना, यानी कि उपराष्ट्रपति का उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना। क्वेश्चन पूछेगा कि राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है, तो उपराष्ट्रपति होता है। किस अनुच्छेद के तहत, तो चौसठ अनुच्छेद के तहत। क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा कि राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है, तो कहेंगे उपराष्ट्रपति। किस अनुच्छेद के तहत, चौसठ। तो हम इसी तरह से बोल सकते हैं कि जो उपराष्ट्रपति का जो राज्यसभा का पदेन सभापति होना चौसठ अनुच्छेद। और पैंसठ में है कि राष्ट्रपति के पद के रिक्त पर उपराष्ट्रपति कार्य करता है, यानी कि जब राष्ट्रपति किसी इमरजेंसी काम में नहीं रहने पर जो उसका जो पद रिक्त रहेगा तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के कार्य करेगा। और बात करेंगे छियासठ के, तो उपराष्ट्रपति का निर्वाचन छियासठ में है और उपराष्ट्रपति के पदावधि सड़सठ में है, और यानी कि उपराष्ट्रपति के पद की रिक्तियां भरने के लिए निर्वाचन वो अड़सठ में है। और बात करते हैं उनहत्तर की, तो उनहत्तर में जो वर्णित है कि उपराष्ट्रपति द्वारा शपथ, उपराष्ट्रपति द्वारा शपथ किसमें है, उनहत्तर में। जिस प्रकार से राष्ट्रपति शपथ किसमें ले रहे थे, साठ में, उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति द्वारा शपथ उनहत्तर में है। लेकिन अनाकस्मिक में राष्ट्रपति के कर्तव्यों का निर्वहन कौन करेगा, उपराष्ट्रपति करेगा, और किस अनुच्छेद में, सत्तर में है। और राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित विषय किसमें है, इकहत्तर में। क्वेश्चन पूछेगा कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित विषय किसमें है, तो अनुच्छेद इकहत्तर में है। बात करते हैं क्षमादान, क्षमादान की शक्ति किसमें है, बहत्तर में। क्षमादान की शक्ति किसमें है, बहत्तर अनुच्छेद में है। और बात करेंगे तिहत्तर के, तो संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार तिहत्तर में, संघ की कार्यपालिका का शक्ति का विस्तार कहेगा तो किसमें है, तिहत्तर में है। और बात करेंगे कहेगा क्वेश्चन में कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद, तो मंत्रिपरिषद चौहत्तर में, मंत्रिपरिषद किसमें, चौहत्तर में। आगे की बात करेंगे तो पचहत्तर में बोल रहा है क्या कि मंत्रियों के बारे में उपबंध किसमें वर्णित किया गया है, पचहत्तर में। भारत के महान्यायवादी की बात करेंगे तो किसमें वर्णित किया गया है, छिहत्तर में। और भारत सरकार के कार्य का जो संचालन है वो सतहत्तर में है। और राष्ट्रपति को जानकारी देने के लिए प्रधानमंत्री का कर्तव्य होगा ये अठहत्तर में, यानी कि राष्ट्रपति की जानकारी देने के लिए प्रधानमंत्री का कर्तव्य किसमें, अठहत्तर में है। और संसद का जो गठन, संसद का जो गठन अनुच्छेद उनासी में है। और राज्यसभा का जो संरचना है अस्सी में है। और लोकसभा की संरचना इक्यासी में, यानी कि सरल याद रखिएगा, सरल सरल तो स से संसद और र से राज्यसभा, ल से लोकसभा, तो उनासी अस्सी इक्यासी हो जाएगा। अब नेक्स्ट अनुच्छेद की बात करेंगे नेक्स्ट की बात करेंगे तो नेक्स्ट में क्या कर रहा, नेक्स्ट में कर रहा है कि तिरासी में संसद के दोनों सदनों की अवधि किसमें है? तो तिरासी में संसद के यानी कि संसद के सदनों की अवधि किसमें है? तिरासी में संसद के सदनों की अवधि तिरासी में। लेकिन संसद के सदस्यों की अर्हताएं बोलेगा तो चौरासी में है। और संसद के सत्र सत्रावसान और विघटन बोलेगा तो पचासी में है। क्वेश्चन पूछेगा संसद का सत्र का सत्रावसान या विघटन पचासी में है। लेकिन राष्ट्रपति का विशेष यानी कि राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण की बात करेगा तो सतासी में, विशेष अभिभाषण सतासी में। लेकिन बोलेगा सदनों के बारे में मंत्रियों और महान्यायवादी का अधिकार अठासी अनुच्छेद में है। क्वेश्चन पूछेगा कि राज्यसभा का सभापति और उपसभापति किस अनुच्छेद में है? तो नवासी में है। राज्यसभा का सभापति और उपसभापति की बात बोलेगा तो नवासी में है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति उपसभापति तो नवासी में, लेकिन लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष तिरानवे में। पहले राज्यसभा का सभापति और उपसभापति नवासी में आएगा और लोकसभा की बात करेंगे तो लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात करेंगे तो तिरानवे में। और नेक्स्ट की बात कर, नेक्स्ट में क्या करा, नेक्स्ट में करा कि अध्यक्ष यानी कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का जो पद होता है वो रिक्त होना किस अनुच्छेद के तहत? तो चौरानवे के तहत। लेकिन क्वेश्चन पूछेगा कर, अध्यक्ष में कर्तव्य एवं जो शक्तियां होता है उसका वर्णन अनुच्छेद पंचानवे में है। अध्यक्ष उपाध्यक्ष को पद से हटाने का संकल्प हो तब उसका पीठासीन नहीं होना या ना होना अनुच्छेद छियानवे में है। और बोलेगा उस नेक्स्ट बीवीआई क्वेश्चन है, सभापति उपसभापति तथा अध्यक्ष उपाध्यक्ष के वेतन और भत्ते की बात करेगा तो वेतन और भत्ते की बात कहेगा तो संतानवे अनुच्छेद में है। लेकिन सदस्य द्वारा शपथ या प्रति ज्ञान की बात करेगा तो निन्यानवे में है। और 108 में क्या वर्णित है? 108 की बात करेंगे तो कुछ दशाओं में दोनों संसद का जो संयुक्त बैठक बुलाता है, संयुक्त बैठक कौन बुलाएगा? राष्ट्रपति बुलाएगा 108 अनुच्छेद के तहत। तो वही संसद यानी कि कह सकते हैं कि दोनों सदनों के द्वारा संयुक्त बैठक राष्ट्रपति बुलाता है किस अनुच्छेद के तहत? तो 108 है। और संयुक्त बैठक जो बुलाता है किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट की बात करेंगे और क्वेश्चन पूछेगा बुलाता कौन है? तो संयुक्त अधिवेशन बुलाता है राष्ट्रपति, लेकिन अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष करता है। और बात करेंगे धन विधेयक की संबंध में विशेष प्रक्रिया कहेगा, विशेष प्रक्रिया की बात कहेगा ना तो 109 अनुच्छेद। धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया की बात कहेगा तो 109 अनुच्छेद, लेकिन धन विधेयक की परिभाषा की बात करेगा तो 110। विशेष प्रक्रिया की बात करेगा, धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया की बात करेगा तो 109, लेकिन धन विधेयक यानी कि विधेयक के परिभाषा की बात करेगा तो 110। विधेयक पर अनुमति यानी कि विधायक सॉरी विधायकों पर अनुमति की बात कहा गया है तो 111, विधेयकों पर अनुमति की बात कहा गया है 111। और वार्षिक वित्तीय विवरण, वार्षिक वित्तीय विवरण की बात करेगा तो 112। संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा किस अनुच्छेद के तहत प्रयोग किया जाएगा? अनुच्छेद 20, 120 के तहत। किस अनुच्छेद के तहत? 120 के तहत। और बात करेंगे कि 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करेगा। संसद विशांति काल में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करेगा या अध्यादेश की शक्ति है 123 में, लेकिन 123 यही है, इसको उलट के हम 213 कर देंगे तो ये राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करेगा और ये राज्यपाल अध्यादेश जारी करेगा। और बात करेंगे कि एक सौ यानी कि 124 में उच्चतम न्यायालय की स्थापना या गठन की बात कहा है, उसी प्रकार से उच्चतम न्यायालय का गठन कहेगा तो 124 उच्चतम न्यायालय, लेकिन प्रत्येक राज्य में उच्च न्यायालय होता है तो ये एक है जो बीच में लिया यानी कि 214 में हो जाएगा, 214 में हो जाएगा। अब नेक्स्ट की बात करेंगे, नेक्स्ट अनुच्छेद की बात करेंगे तो नेक्स्ट में क्या करा, नेक्स्ट में कह रहा है कि न्यायाधीशों का वेतन जो मिलता है किस अनुच्छेद के तहत मिलता है, तो 125 के तहत मिलता है। कार्य यानी कि कार्य का मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति यानी कि तो अनुच्छेद 126 यानी कि तदर्थ न्याय यानी कि न्यायमूर्तियों की जो नियुक्ति होता है 127 और यानी कि सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति 128। उच्चतम न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होगा, ए एक सौ उनतीस भी भी आई क्वेश्चन है। उच्चतम न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है एक सौ उनतीस, लेकिन उच्च न्यायालय एक, एक क्वेश्चन पूछ सकता है, इनकी उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, ये 215 में हो जाएगा। किसमें हो जाएगा? 215 में। लेकिन उच्चतम की बात कहेगा तो एक सौ उनतीस और उच्च की बात कहेगा तो 215 में हो जाएगा। और ये वी वी आई है, इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, करा है कि उच्चतम न्यायालय के स्थगन, सॉरी उच्चतम न्यायालय का जो स्थान होगा किस अनुच्छेद में है, तो ये है 130 अनुच्छेद में। किस अनुच्छेद में? 130 अनुच्छेद में। और बात करेंगे, कहेगा कि उच्चतम न्यायालय के प्रारंभिक अधिकारिता जो आएगा किस अनुच्छेद में, तो 131 में। किस में आएगा? 131 में आएगा। और बात करेंगे कि क्वेश्चन में कहेगा कि निर्णय एवं आदेशों का जो पूर्णावलोकन होता है किस अनुच्छेद में, एक सौ सैंतीस, ये भी इंपॉर्टेंट है। निर्णय एवं आदेशों का पूर्णावलोकन होता है किस अनुच्छेद में, एक सौ सैंतीस। लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति है एक सौ तैंतालीस है। उच्चतम न्यायालय से यानी कि यानी परामर्श करने के जो राष्ट्रपति की शक्ति है किस अनुच्छेद में है, एक सौ तैंतालीस। लेकिन भारत का नियंत्रक महालेखा की बात करेगा तो एक सौ अड़तालीस, भारत का नियंत्रक महालेखा की बात करेगा तो एक सौ अड़तालीस, लेकिन नियंत्रक महालेखा परीक्षा के कर्तव्य की शक्तियां की बात कहेगा तो एक सौ उनचास। और राज्यों का राज्यपाल होगा एक सौ तिरपन में है, राज्यों के राज्यपाल के वर्णन के बारे में एक सौ तिरपन में, लेकिन राज्य के कार्यपालिका शक्ति की बात करेगा तो एक सौ चौवन में, राज्य की कार्यपालिका शक्ति की बात करेगा एक सौ चौवन में। और एक सौ पचपन की बात करिए तो राज्यपाल की नियुक्ति एक सौ पचपन में। राज्यपाल से संबंधित तीन अनुच्छेद ध्यान रखिएगा कि राज्यों के जो राज्यपाल होगा एक सौ तिरपन में, राज्य के कार्यपालिका शक्ति एक सौ चौवन में, लेकिन राज्यपाल के नियुक्ति की बात कहेगा, नियुक्ति की बात कहेगा तो एक सौ पचपन में, एक सौ पचपन में। और बात करेंगे, बात करेंगे कि राज्यपाल के जो पदावधि है पाँच, जो राज्यपाल के पदावधि है पाँच वर्ष। ऐसे तो देखिए राज्यपाल जो होता है ना राष्ट्रपति के पश्चात प्रयत्न होता है, राष्ट्रपति जब चाहे जब हटा सकते हैं, जब चाहे जब तक रख सकते हैं। तो राज्यपाल के जो पदावधि है एक सौ छप्पन अनुच्छेद के तहत वर्णित है। और राज्यपाल के नियुक्ति होने के अर्हताएँ वर्णित है, एक सौ संतावन अनुच्छेद में वर्णित है। और राज्यपाल के पद के लिए शर्त जो है एक सौ अंठावन में वर्णित है। और राज्यपाल के द्वारा शपथ का प्रतिज्ञान है जो एक सौ उनसठ में है। और राज्यपाल का सलाह देने के लिए मंत्री परिषद का जो वर्णन है, ये नेक्स्ट भी भी आई है, मोस्ट भी भी आई है। राज्यपाल के सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद जो होता है एक सौ तिरसठ अनुच्छेद के तहत होता है। और मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध जो है एक सौ चौंसठ में है। और राज्य में महाधिवक्ता की वर्णन एक सौ पैंसठ में है। और राज्य सरकार का जो संचालन होता है एक सौ छियासठ में। राज्य के महाधिवक्ता की बात करेगा एक सौ पैंसठ अनुच्छेद के तहत। जो भी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है उसकी चर्चा हो रहा है। राज्यपाल के जानकारी देने के संबंध में मुख्यमंत्री का कर्तव्य होगा, यानी कि राज्यपाल को जानकारी देने के संबंध में मुख्यमंत्री का कर्तव्य होगा कि किस तरह से आप शासन चलाए क्या है, तो ये अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में है, यानी कि मुख्यमंत्री जानकारी देगा राज्यपाल को, राज्यपाल को जानकारी देने के संबंध में मुख्यमंत्री का एक कर्तव्य है किस अनुच्छेद में एक सौ सड़सठ। और राज्यों के विधानमंडल का गठन एक सौ अड़सठ, राज्य के विधानमंडल की बात करेगा तो एक सौ अड़सठ, और विधानसभा की संरचना की बात करेगा तो कह सकते हैं एक सौ सत्तर, और विधान परिषद की संरचना की बात करेगा तो एक सौ इकहत्तर। जिस प्रकार से आप याद किए थे ना सरल संसद, राज्यसभा, लोकसभा, उनासी, अस्सी, इक्यासी, उसी प्रकार से, उसी प्रकार से राज्य में जो संसद कह सकते हैं वो विधानमंडल होता है, विधानमंडल होता है तो उसको एक सौ अड़सठ। फिर जिस प्रकार से, जिस प्रकार से यानी कि विधानसभा की संरचना कहेगा, विधानसभा की संरचना कहेगा तो एक सौ सत्तर, और विधान परिषद की कहेगा तो एक सौ इकहत्तर। और बात करिए एक सौ बहत्तर की तो राज्यों में, राज्यों, सॉरी, राज्यों के जो विधानमंडल की जो अवधि होता है इनकी एक सौ बहत्तर अनुच्छेद के तहत होता है। और एक सौ छिहत्तर में होता है कि राज्यपाल का जो विशेष अभिभाषण होता है एक सौ छिहत्तर के तहत होता है। तो एक सौ अड़सठ में याद रखिएगा विधानमंडल है, और विधानसभा की संरचना कहेगा तो एक सौ सत्तर में, जबकि एक सौ अड़सठ है ना एक सौ सत्तर, यहाँ पर एक, एक अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर आएगा बीच में, तो संसद कहेगा तो एक सौ अड़सठ, और जिस तरह से राज्यसभा होता है ना उसी तरह से केंद्र राज्य में विधान परिषद हो जाएगा, तो विधान परिषद एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, और यहाँ पर विधानसभा की संरचना फिर आ जाएगा एक सौ सत्तर आएगा। लेकिन विधान परिषद की संरचना की बात करेगा तो एक सौ इकहत्तर आ जाएगा। और एक सौ बहत्तर में राज्यों के विधानमंडल के अवधि और राज्यपाल के विशेष अधिवास जो अभिभाषण होता है एक सौ छिहत्तर के तहत। नेक्स्ट अनुच्छेद की बात करेंगे तो नेक्स्ट में क्या करा, नेक्स्ट में कर रहा है एक सौ सतहत्तर में कि सदनों के बारे में मंत्रियों और महाधिवक्ता के अधिकार है एक सौ सतहत्तर में, और विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात करेगा तो एक सौ अठहत्तर में है, और अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना या पद से हटाया जाना इसका वर्णन एक सौ उनासी में है। लेकिन अध्यक्ष के पदों के कार्य या शक्ति का जो वर्णन है एक सौ अस्सी में वर्णित किया गया है, और एक सौ इक्यासी में जो वर्णित किया गया है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को पद से हटाने का कोई संकल्प पारित होने पर उसका पीठासीन न होना उसका वर्णन है। और बात करेंगे बात करेंगे विधान परिषद का सभापति और उपसभापति एक सौ बिरासी में है। विधान परिषद का सभापति और उपसभापति एक सौ बिरासी में है, लेकिन सभापति और उपसभापति का पद रिक्त होना या पद त्याग या पद से हटाया जाना एक सौ तिरासी में है। किसमें वर्णित है? एक सौ तिरासी में है। और राष्ट्रपति के पद के कर्तव्यों का पालन व शक्ति जो वर्णन है एक सौ चौरासी में है, लेकिन सभापति और उपसभापति को पद से हटाए जाने का जो संकल्प विचाराधीन होने पर उसका पिठासी न होना ये एक सौ पचासी अनुच्छेद में है। किसमें? एक सौ पचासी अनुच्छेद में है। और बात करेंगे एक सौ छियासी की, तो अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सभापति और उपसभापति का वेतन एवं भत्ता का वर्णन है। क्वेश्चन पूछेगा कि अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सभापति एवं उपसभापति के वेतन भत्ते एक सौ छियासी, और सदस्य के द्वारा शपथ की प्रतिज्ञान की बात करेगा तो एक सौ अट्ठासी, और धन विदेश की परिभाषा बोलेगा तो एक सौ निन्यानवे, लेकिन विधायकों पर अनुमति की बात करेगा तो दो सौ, और वार्षिक यानी कि वार्षिक वित्तीय विवरण की बात करेगा तो दो सौ दो, और बात करेगा विधानमंडल में अध्यादेश या सत्या सत्यापित करने का राज्यपाल की शक्तियां है दो सौ तेरह। कहते थे ना, राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करेगा एक सौ तेईस, लेकिन राज्यपाल अध्यादेश जारी करेगा दो सौ तेरह, वही दिया हुआ है। और बात करेंगे दो सौ चौदह अनुच्छेद के, तो दो सौ चौदह में कहा है कि राज्यों के लिए उच्च न्यायालय होगा। जिस प्रकार से केंद्र में एक सर्वोच्च न्यायालय होता है एक सौ चौबीस में, उसी प्रकार से राज्य के लिए उच्च न्यायालय होगा दो सौ चौदह में। उच्च न्यायालय का एक अभिलेख न्यायालय होगा, उच्च न्यायालय के लिए एक अभिलेख न्यायालय होगा दो सौ पंद्रह में। हम उस टाइम भी कहे थे वहाँ पर, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के लिए बात कहा था एक सौ उनतीस में, लेकिन हम वहीं पर बोले थे कि दो सौ पंद्रह में उच्च न्यायालय का एक अभिलेख न्यायालय होगा। ऐसे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और उच्च न्यायालय का गठन, उच्च न्यायालय का गठन कहेगा तो दो सौ सोलह में, लेकिन कहेगा कि राज्यों के लिए उच्च न्यायालय, राज्य के लिए उच्च न्यायालय बोलेगा तो दो सौ चौदह में, लेकिन उच्च न्यायालय का सिर्फ गठन बोलेगा तो दो सौ सोलह में, लेकिन राज्यों का उच्च न्यायालय बोलेगा तो दो सौ चौदह में। और उच्च न्यायालय यानी कि उच्च न्यायालय का गठन दो सौ सोलह में, और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति की शर्तें कहेगा तो दो सौ सत्रह में है, और न्यायाधीशों का वेतन दो सौ इक्कीस में है। और एक न्यायालय से दूसरे न्यायालय में, एक न्यायालय से दूसरे न्यायालय में न्यायाधीश का जो अंतरण होता है वो दो सौ बाईस में है। लेकिन क्वेश्चन पूछेगा कि न्यायाधीश का वेतन दो सौ इक्कीस, न्यायाधीश का वेतन दो सौ इक्कीस। नेक्स्ट की बात करेंगे, नेक्स्ट में क्या करा करा है कि कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की जो नियुक्ति होता है दो सौ तेईस में होता है, लेकिन अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति दो सौ चौबीस में होता है। कुछ रिट निकालने के लिए उच्च न्यायालय की शक्ति दो सौ छब्बीस में है, दो सौ छब्बीस में है, लेकिन दो या अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय की स्थापना की बात कहेगा तो दो सौ इकतीस में है, दो सौ इकतीस में, यानी कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय रहेगा तो दो सौ इकतीस अनुच्छेद में है। किसमें वर्णित है? दो सौ इकतीस में वर्णित है। लेकिन कहेगा कि राज्य यानी कि कहेगा कि जिला न्यायाधीश की नियुक्ति तो दो सौ तैंतीस में है, लेकिन दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय रहेगा तो दो सौ इकतीस में। और बात करेंगे कि संघ राज्य क्षेत्र के लिए उच्च न्यायालय होगा दो सौ इकतालीस में वर्णित है। और बात करेंगे कि पंचायत नगर पालिका एवं सहकारी समितियां की बात करेंगे तो 243 में है। सहकारी समिति 243 में, पंचायत नगर पालिका एवं सहकारी समिति 243 में है। लेकिन अनुसूचित क्षेत्रों के लिए जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन 244 में है और अवशिष्ट विधायक शक्तियां 248 में है और दो या अधिक राज्य के लिए सहमति से विधि बनाने की संसद के जो शक्ति है दो सौ बावन में है। और बात करेंगे कुछ दशाओं में राज्यों पर जो संघ का नियंत्रण होता है दो सौ सत्तावन में है। और बात करेंगे कि अंतर्राज्यीय नदी एवं दू यानी कि अंतर्राष्ट्र यानी कि अंतर्राज्यीय नदी या नदी दोनों का जो जल संबंधी विवाद का न्याय यानी कि न्याय निर्णय है दो सौ बासठ में है। यानी कि नदी से संबंधित अनुच्छेद किसमें है? दो सौ बासठ में है। और, और यहाँ तो यानी कि अंतर्राज्यीय नदियों की बात कहा, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय परिषद की बात कहेगा तो दो सौ तिरसठ में रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय परिषद की बात कहेगा, अंतर्राज्यीय परिषद यानी कि अंतर्राज्यीय विकास परिषद का गठन की बात कहेगा तो दो सौ तिरसठ अनुच्छेद में है। और संचित निधि की बात कहेगा तो दो सौ छियासठ की बात हो जाएगा। संचित निधि दो सौ छियासठ, लेकिन आकस्मिक निधि दो सौ सड़सठ। संचित निधि से राष्ट्रपति पैसा डायरेक्ट नहीं निकाल सकता है, लेकिन आकस्मिक निधि से राष्ट्रपति डायरेक्ट पैसा निकाल सकता है। इसलिए राष्ट्रपति के लिए एक आकस्मिक निधि होता है कि कोई भी यानी कि एकाएक आकस्मिक घटना हो जाए तो पैसा राष्ट्रपति आकाश यानी कि आकस्मिक निधि से ही निकाल सकता है। संचित निधि से निकालने में टाइम लग जाएगा, तो इसीलिए संचित निधि से पैसा तभी निकल सकता है, संसद के अनुमोदन के द्वारा ही निकल सकता है, ठीक है ना। लेकिन राष्ट्रपति आकस्मिक निधि से तुरंत पैसा निकाल सकता है। वित्त आयोग की बात करेंगे तो 280, वित्त आयोग की सिफारिश की बात करेंगे तो दो सौ इक्यासी और संपत्ति का अधिकार की बात करेंगे तो अनुच्छेद 300। और बात करेंगे कि जो व्यापार वाणिज्य और समागम की जो स्वतंत्रता है 301 में है, लेकिन कहेगा कि संघ राज्य के लिए लोक सेवाएं अनुच्छेद 315, यानी कि संघ राज्य के लिए जो लोक सेवा है वो 315 में है। किसमें वर्णित है? 315 में। 315 में जो कहते हैं जिसमें राज्य स्टेट पर, जिसमें बिहार के लिए बीपीएससी हो गया, तो ये सब का वर्णन किसमें वर्णित है? यानी कि 315 में वर्णित है। बात करेंगे 316 की, तो यानी कि सदस्यों की नियुक्ति एवं पदावधि है, ठीक है, 316 में। और बोलेगा कि लोक सेवा आयोग यानी कि लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को हटाया जाना या निलंबित किया जाना तो 317 अनुच्छेद के तहत है। यदि कोई लोक सेवा आयोग है तो यानी कि किसी सही तरीका से नहीं संचालन कर रहा है तो उसको निलंबित करेगा ना, तो किस अनुच्छेद के तहत? 317 अनुच्छेद के तहत। लेकिन, लेकिन लोक सेवा आयोग का जो यानी कि होगा 315 में और 16 में सदस्य का नियुक्ति या पदावधि, 17 में है कि किसी तरह का यानी कि गलत करेगा, दिक्कत करेगा तो उसको सदस्यता से हटाएगा या निलंबित करेगा, 317 में है। और बात करेंगे लोक सेवा आयोग के कृत कहेगा तो 320, लोक सेवा आयोग के कृत की कहेगा 320, लेकिन प्रशासनिक अधिकरण की बात कहेगा तो 323, अन्य विषय के लिए अधिकरण की बात कहेगा तो 323, और निर्वाचन यानी कि निर्वाचनों के लिए अधि अधीक्षण निर्देश यानी कि निर्देशन और नियंत्रण की बात कहेगा तो 324 में, यानी कि नियंत्रण का निर्वाचन आयोग में निहित होना 324 में, निर्वाचनों के अधिरक्षण निर्देशन और नियंत्रण का निर्वाचन सहयोग में निहित होना 324। और बात करेंगे, बात करेंगे 330 में लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए इनके स्थानों का आरक्षण की बात कहेगा 330 में है। किसमें? 330 में। लेकिन जिस प्रकार से लोकसभा उसी प्रकार से राज्य में विधानसभा होता है, तो उसमें अनुसूचित जाति और जनजाति की बात कहेगा, बात कहेगा यानी कि यहाँ पर यानी कि राज्य के विधानसभा में अनुसूचित जाति जन जाति और अनुसूचित जनजाति की बात कहेगा, स्थानों का यानी कि आरक्षण की बात कहेगा तो 332 में। किसमें? 332 में। लेकिन बात कहेगा संघ की, संघ की परिभाषा तो 343 में संघ की परिभाषा कहेगा 343 में है। यानी कि देवनागरिक भी बोलेगा किसमें वर्णित है तो बोलेंगे 343 में। और राजभाषा के संबंध में आयोग और संसद की समिति का जो वर्णन किया गया है 344 में वर्णन किया गया है। ये जो अनुच्छेद हम करा रहे हैं इंपॉर्टेंट करा रहे हैं, एक नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे जिसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद रहेगा, उसमें टोटल अनुच्छेद के बारे में वर्णन करेंगे। नेक्स्ट की बात करेंगे तो 350 के कम में कहा गया है कि प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएं, किस अनुच्छेद में? 350 के कम में। क्वेश्चन पूछेगा कि मातृ जो यानी कि प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएं का वर्णन किया गया है 350 के कम में। और हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देशक की बात कहा गया है तीन सौ इक्यावन में कहा गया है। और आपात की घोषणा का प्रभाव तीन सौ बावन में, और राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा में उपबंध की बात कहा तीन सौ छप्पन में, और वित्तीय आपात के बारे में 360 में। और बात करेंगे, बात करेंगे तीन सौ अड़सठ की, तो तीन सौ अड़सठ की बात करेंगे तो तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन यानी कि संविधान संशोधन करने के संसद की शक्ति और उसकी प्रक्रिया का वर्णन है। और 377 में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षा के बारे में वर्णन किया गया है। किसमें किया गया? 377 में भारत के नियंत्रक परीक्षा के बारे में उपबंध का वर्णन किया गया। ऐसे नियंत्रक महालेखा परीक्षक तो 148 में नहीं है, ऐसे नियंत्रक महालेखा परीक्षा का वर्णन 148 में है, लेकिन भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षा के बारे में उपबंध कर रहा है 377 में है। तो आज जो इंपॉर्टेंट अनुच्छेद था उसी को कराएं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम संशोधन की बात करेंगे। संशोधन भी एक क्वेश्चन पूछता है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम संशोधन की बात करेंगे। तो आज भर हम इतना रहने देते हैं।